आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistr, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है आपसे कि fill in the blanks by the suitable conversion of unit, ठीक है। बेसिकली आपको यहाँ पे यूनिट का कन्वर्जन करके हमें आंसर पता करना है। दो पार्ट है इसका। फर्स्ट पार्ट को अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो आपका फर्स्ट पार्ट बोला गया है फाइव मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, ठीक है। फाइव मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पर सेकेंड स्क्वायर है, ठीक है। इसको मैं डिवाइडेड करके लिख सकता हूँ बाई सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अब इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में। तो सबसे पहला आपका जो पॉइंट है कि हमने पढ़ा है कि वन किलोमीटर में क्या होता है, वन किलोमीटर में आपका वन थाउजेंड मीटर होता है, और आपका वन आवर में क्या होता है, तो वन आवर में आपका सिक्सटी मिनट होता है, और अगर वन आवर में बात करेंगे तो वन आवर में आपका थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड होता है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि हमें इस मीटर को किलोमीटर में बदलना है और इस सेकेंड को आवर में बदलना है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से अगर बात करूंगा तो अगर हमें, अ, फाइव को फाइव छोड़ दीजिए, अगर मीटर को अगर हमें किलोमीटर में बदलना है तो इसे हमें क्या करना पड़ेगा, तो वन बाई हजार से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये मीटर आपका बदल जाएगा किलोमीटर में, और डिवाइड करेंगे ये जो सेकेंड है, सेकेंड को बदलना है हमें आवर में, तो सेकंड को अगर आवर सेकंड को आवर में बदलना है तो इसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा वन बाई थर्टी सिक्स हंड्रेड से। लेकिन ध्यान दीजिएगा इसका स्क्वायरिंग है तो इसको भी हमें स्क्वायरिंग करना पड़ेगा, और ये जो आपका सेकंड है अब आपका ये कन्वर्ट हो जाएगा आवर स्क्वायर में, ठीक है। अब अगर आप इसको कन्वर्ट करोगे तो आपका ये आ जाएगा फाइव और इंटू का आपका आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड का स्क्वायरिंग करेंगे और नीचे में आपका आ जाएगा थाउजेंड, ठीक है। और ये वैल्यू आपका आ जाएगा किलोमीटर पर आवर स्क्वायर में, ठीक है। अब अगर मैं बात करूंगा इसको जस्ट आपको सॉल्व करना है तो ये डबल जीरो से एक जीरो और एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया। अब अगर आप इसको सॉल्व करिएगा तो आफ्टर सॉल्विंग ये हमारा आ जाएगा six point four eight zero into का ten to the power four kilometre per hour square, ठीक है, जो कि आपसे क्वेश्चन में बोला जा रहा है। तो जो आपका फाइव मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जो आपका है ये आपका कन्वर्ट होगा six point four eight zero into ten to the power four kilometre per hour square के बराबर, ठीक है। और नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड में, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपका जी का वैल्यू दे रखा है, ठीक है। जो आपका पार्ट सेकंड है उसका में आपका जी का जो वैल्यू दे रखा है वो वैल्यू आपका है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंटू का ten to the power minus का इलेवन है, और साथ में न्यूटन मीटर स्क्वायर और साथ में क्या है पर केजी स्क्वायर है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे फिर से हम लोग यहाँ पे यूनिट कन्वर्जन ही करना है। ये पॉइंट आपको एज इट इज लिख लीजिए six point six seven into ten to the power minus का इलेवन। ये जो न्यूटन है, न्यूटन को हम लोग लिख सकते हैं ना, क्योंकि न्यूटन फोर्स होता है, फोर्स को लिख सकते हैं मास इंटू का एक्सेलरेशन। तो मास आपका हो गया केजी और एक्सेलरेशन को हम लोग लिख सकते हैं मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के बराबर, और आपका साथ में मीटर स्क्वायर है, ठीक है। और इस पूरे टर्म को हम लोग यहाँ पे डिवाइड करेंगे आपका ये जो आपका केजी का स्क्वायर है उससे, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे इसको हल्का सा और सिंप्लीफाई करिएगा तो आपका ये आ जाएगा 6.67 point six seven into ten to the power minus का 11, और इसको यहाँ पे देखिएगा तो एक केजी से एक केजी आपका कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर में हमारा आ जाएगा मीटर का क्यूब और नीचे आपका आ जाएगा केजी और इंटू का आपका आ जाएगा सेकेंड का स्क्वायर, ठीक है। अब आपको यूनिट जो कन्वर्जन करना है वो हमें से, सेंटीमीटर क्यूब और ग्राम में करना है, सेकेंड को एज इट इज छोड़ देना है, ठीक है। तो आप अगर यहाँ पे क्या है मीटर है ना, तो इस मीटर को हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो आपका ये हो जाएगा 6.67 point six seven into ten to the power minus का 11। इस मीटर को अगर सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 100 का क्यूब और साथ में आपका हो जाएगा सेंटीमीटर का क्यूब, क्योंकि हमने पढ़ा है कि वन मीटर में क्या होता है, 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है, ठीक है। और जो केजी है, केजी को कन्वर्ट करेंगे ग्राम में तो आपका ये हो जाएगा 1000 ग्राम और ये आ जाएगा सेकेंड स्क्वायर। अब अगर आप इस वैल्यू को सॉल्व करिएगा तो आफ्टर सॉल्विंग हमारा कितना आ जाएगा, तो आफ्टर सॉल्विंग हमारा आ जाएगा 6.67 और इंटू का आ जाएगा 10 टू द पावर माइनस का 8 सेंटीमीटर क्यूब पर ग्राम पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा सेकेंड पार्ट का आंसर, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।